सभी का स्वागत है आपके Free Study चैनल पर। जैसे कि आपको पता है, मैं LMRC की और UPPCL की क्लासें करा रहा हूँ। UPPCL की एक क्लास हुई है और LMRC की अभी काफ़ी सारी क्लासें हो चुकी हैं। जैसे कि आपको पता है, ये मैराथन चल रही है। मैराथन में मैं कुछ क्वेश्चन करा चुका हूँ। अब जो ये क्वेश्चन चल रहे हैं ये हैं चल रहे हैं चैप्टर वाइज। अब कुछ बच्चों को दिक्कत आ रही है कि सर ये हिंदी में नहीं है, तो हिंदी में मैं इनको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पे जो क्वेश्चन है वो इंग्लिश में है। ये चैप्टर वाइज क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, जिससे आपसे एक क्वेश्चन नहीं छूटने वाला, ठीक है। ये चैप्टर वाइज आप कर लोगे तो आपका एक क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। जो बच्चे नए आए हैं उनके लिए मैं कह दूं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और वीडियो को अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना, क्योंकि मैं इस चैनल पर बताऊं कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है मैं कराता रहता हूं, और जो नई वैकेंसी आती है IT sector में जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह की, तो वो मैं उनके क्वेश्चन कराता हूँ प्रीवियस ईयर के, और उनका पूरा सिलेबस कराता हूँ, पूरी प्रैक्टिस कराता हूँ अब, और उनके सैम्पल पेपर भी मैं कराता हूँ, ठीक है। तो चलते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो मैं कराता ही हूँ और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन चल भी रहे हैं। UPPCL की बात रही तो वहाँ के मैं जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो करा रहा हूँ, और अभी जो स्टार्ट होने वाला है उनके जो मतलब क्वेश्चन सेशन स्टार्ट करने वाले हैं हम, जिसमें मैं आपसे कुछ क्वेश्चन मतलब आपके सामने वो क्वेश्चन लेकर के आऊँगा, आप उसका आंसर दोगे और मैं आपको कुछ टाइम दूंगा, फिर उसके बाद आप उसका आंसर दोगे और फिर मैं उसके बाद राइट या रॉन्ग बताऊंगा कि वो आंसर सही है या गलत है, जिस वजह से आप, जिस कारण आपके जो वो है प्रैक्टिस जो अच्छी तरीके से हो जाएगी, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। जैसे कि 25 क्वेश्चन मैं करा चुका था और बाकी के कराता हूँ अभी, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं। कह रहा 26 क्वेश्चन है हमारा। Which one of the following is not a function of a dielectric use in a capacitor. जो डाइलेक्ट्रिक यूज होता है कैपेसिटर के अंदर, कह रहा डाइलेक्ट्रिक, इसमें से कौन सा फंक्शन जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल होता है कैपेसिटर में, कैपेसिटर में जो डाइलेक्ट्रिक कैपेसिटर देखा होगा आपके बीच में उसके डाइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा हुआ होता है, ठीक है। तो ये मैं कैपेसिटर भी आपको बता चुका था, बड़ी इजी तरीके से मैंने आपको इसको समझाया था, ठीक है। आप इंग्लिश में पढ़ते हो या हिंदी में पढ़ते हो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। मैं जो समझाऊंगा वो देसी तरीका होगा समझाने का, ठीक है। ये दो प्लेटें होती हैं यहाँ पर, या रॉड टाइप कह लो इनको, ठीक है। यूं करके एक इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के अंदर मैं बता रहा हूँ, देखना, ठीक है। यहाँ पर जो है आपका मटेरियल भरा रहता है, डाइलेक्ट्रिक सॉल्यूशन जो होता है इसके बीच में इधर, ठीक है। अब ये दोनों प्लेट को ये एज ए इंसुलेटर का काम करता है, दोनों प्लेटों को चिपकने नहीं देता, ठीक है, मतलब टच में नहीं रहने देता, जिससे वजह से शॉर्ट हो सके, इसलिए ये भी काम करता है। और ये काम करता है जो स्टोर होता है, जो चार्ज, उसको ये स्टोर करने का भी काम करता है, ठीक है। और यहाँ पर मैं टर्मिनल बना दूँ, आपने देखा होगा इस तरीके का जो कैपेसिटर इस तरीके का, ये आपको दिखता नहीं है, ठीक है, यूँ करके गोल तरीके का होता है, सिलेंडरी टाइप का देखा होगा, ब्लू ब्लू कलर के और ग्रीन कलर के, जो उनकी कैपेसिटी होती है उनके हिसाब से होते हैं। यहाँ दो टर्मिनल निकले हुए होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर इसको फैराडे में इसका वैल्यू लिखा रहता है, माइक्रो फैराडे में, और इसका वोल्टेज लिखा रहता है किस वोल्टेज पर कितना यूज़ होगा। और यहाँ पर एक वाइट कलर की एक पट्टी होती है जिससे हमें ये पता चलता है कि ये टर्मिनल नेगेटिव है या पॉजिटिव है, ठीक है। अब ये तो हो गए हमारे कैपेसिटर के बारे में। अब इसमें पूछा है कि इसमें से डाइलेक्ट्रिक मटेरियल का क्या जो वो फंक्शन है कौन सा नहीं है। Increase the capacity for a given dimension, ठीक है। कह रहा है कि जो इंक्रीज होती है कैपेसिटेंस की फॉर ए गिवन डायमेंशन के हिसाब से उसका जो है कैपेसिटी इंक्रीज हो जाती है। पहला ऑप्शन ये है। दूसरा ऑप्शन ये है कि solving the problem of keeping two metallic plates very small distance. कह रहा है कि ये जो प्रॉब्लम है हमारी पास में रखने की, दो प्लेट को पास में रखने की, उसका ये सॉल्यूशन वेरी शॉर्ट डिस्टेंस पर रखते हैं, ये शॉर्ट ना हो पाए तो ये एक तरीके का सॉल्यूशन का भी काम करता है ताकि ये दोनों शॉर्ट ना हो पाए, ठीक है। ये भी हमारा। और सी देखते हैं कि increase a physical size of a capacitor. ये कह रहा है कि जो कैपेसिटर का ये साइज है, ये वाला, ठीक है, फिजिकल साइज जिस तरीके से हम देखते हैं इसको फिजिकल तरीके से देखते हैं, मतलब जो साइज होता है इसका वो बड़ा हो जाता है क्या, ठीक है। और डी ऑप्शन है, कह रहा है increase the magnitude of breakdown voltage. क्या ये ब्रेकडाउन वोल्टेज जो हमारा है उसका मैग्नीट्यूड इंक्रीज कर देता है? देखो पहला ऑप्शन इसमें ये है, पहला ऑप्शन कहने की बात इसमें फैक्चुअल बात यह है कि कैपेसिटर में आप डाइलेक्ट्रिक मटेरियल मिलाइए, कुछ भी मिलाइए, ठीक है, कैपेसिटर के अंदर या रॉड उसके अंदर थोड़ी मोटी या वो करिए, तो उसके डिस्टेंस, उसके जो कैपेसिटर का जो फिजिकल साइज है, अगर जिस फैराडे का उसको बना दिया है, फिर उसके अंदर डाइलेक्ट्रिक मटेरियल आप चेंज भी करते हो या कुछ भी करते हो या उसके अंदर कोई केमिकल रिएक्शन भी होती है, तो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल के अंदर कुछ जो है वो चेंजेस नहीं आते हैं, ठीक है। एक ही कंडीशन में डायलेक्ट वो कैपेसिटर की फिजिकल साइज में जो है हमारा देखने को मिलता है, वो कब देखने को मिलता है? जब कैपेसिटर ओवर चार्ज हो जाता है। ओवर चार्ज कहने का मतलब है जब वो आपने देखा होगा कि कैपेसिटर ऊपर से फट जाता है, ठीक है। ये कैपेसिटर अगर मैं बना देता हूँ, ये दो टर्मिनल है, या तो यहाँ से फूल जाएगा यूं करके, या तो यहाँ से फट जाएगा, या यहाँ से फट जाएगा, ठीक है। ये ओवर चार्जिंग की वजह से हो जाता है, ओवर चार्ज हो जाता है, यानी कि ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा इसमें करंट दे दिया जाता है, ठीक है। उस कंडीशन में ये फट जाता है, या वोल्टेज ज़्यादा दे दिया जाता है, उस कंडीशन में ये फट जाता है, ठीक है। तो उसी कंडीशन में एक जो इसका फिजिकल साइज है वो इसका चेंज होता है, बाकी कोई कंडीशन में इसका फिजिकल साइज चेंज नहीं होता। अगर बात करें कि डाइलेक्ट्रिक मटेरियल से कोई फिजिकल चेंज नहीं होगा हमारा, ठीक है, डाइलेक्ट्रिक मटेरियल से कोई भी फिजिकल चेंज नहीं होगा, तो सी इसका राइट आंसर होगा। बाकी इसको याद करने वाली ये चीज़ें हैं, ये तीनों चीज़ें यूज़ कर लो।
याद करने वाली हैं, ठीक है। कैसे इंक्रीज मैग्नीट्यूड ब्रेकडाउन वोल्टेज को इंक्रीज कर देता है, हाँ जी कर देता है। Increase the capacitance of given dimension, dimension के जो कैपेसिटेंस है उसको इंक्रीज कर देता है, हाँ जी बिल्कुल कर देता है। सॉल्व कर देता है ये जो दो मेटेलिक प्लेट होती हैं आपस में रखी रहती हैं उनकी प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है, क्योंकि बीच में डायलेक्ट्रिक मटेरियल होता है जिस वजह से ये शॉर्ट नहीं हो पाती, ठीक है। हिंदी में भी समझा दिया मैंने, इंग्लिश में तो आपके सामने लिखा ही है और मैं समझा भी रहा हूँ, ठीक है, दोनों भाषा में समझा दिया। और जो आपका तीसरी भाषा होती है जिसको कहते हैं इंटरेक्टिंग, मतलब जो जिससे आप इंटरेक्ट हो सको, जिसको आपकी नॉर्मल भाषा होती है, ठीक है, बोलचाली में, उस तरीके से भी मैंने इसको समझा दिया है, ठीक है। 27वां क्वेश्चन है, the impedance of a capacitor is given. Capacitor का इंपिडेंस किस तरीके से निकाला जाता है? कैपेसिटर का इंपिडेंस निकालने का सिर्फ एक ही फॉर्मूला होता है, वो ये है सी, ठीक है, ZC equal to XC, ठीक है, R square. अब जो एक्स स्क्वायर ये सी है, ठीक है, एक्स स्क्वायर सी है, ये दरअसल होता क्या है? ये होता है रिएक्टेंस, कैपेसिटर का रिएक्टेंस होता है ये, ठीक है। एक क्वेश्चन में मैं काफी सारी चीजें बता दे रहा हूँ, ठीक है आपको, ताकि बाद में दिक्कत ना आए कोई। कैपेसिटर रिएक्टेंस होता है ये, ठीक है। अगर बात करूं तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है 1/2 पाई FC, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला होता है ये होता है, तो ये फॉर्मूला भी आपको याद होना चाहिए। इंडक्टर में जैसे ये कैपेसिटर का फॉर्मूला यहाँ पर C लिखा है तो ये कैपेसिटर का है, ठीक है। अगर यहाँ पर XL लिखा रहता तो ये क्या होता है, यहाँ पर जो ये वैल्यू है ये अपॉन में ना जाके ऊपर आ जाती है, यहाँ पर ये लिख देते सीधे 2 पाई FL, F और L, और यहाँ पर जो F है वो हमारी फ्रिक्वेंसी है, और ये पाई की वैल्यू आप लिख सकते हो 3.14, ठीक है। जब आप क्वेश्चन करोगे तो ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए 3.14, ये पाई की वैल्यू है, या आप पाई की वैल्यू लिख सकते हो 22/7, ये पाई की वैल्यू लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो मैंने बता दिए। एक ये बता दिया इसकी इंपिडेंस क्या, इंपिडेंस का फॉर्मूला क्या है। दूसरा ये बता दिया इसके अंदर कैपेसिटेंस रिएक्टेंस होता है उसका फॉर्मूला क्या है। और फिर मैंने ये बता दिया इसमें कि इसके साथ एक और इंडक्टर का फॉर्मूला बनता है, वो किस तरीके से बनता है, वो इस तरीके से बनता है, ठीक है। और इसमें मैंने ये बताया आपको कि फ्रिक्वेंसी को कैसे देखा जाता है, इसको क्या बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। और पाई की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, एक तो 3.14 हो सकती है और दूसरी हो सकती है 22/7, ये दोनों इसकी फ्रिक्वेंसी पाई की वैल्यू हो सकती है। तो ये आपका राइट आंसर हो गया सी इसका।
ठीक है, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कह रहा है इन ए कैपेसिटर, ठीक है, इन ए कैपेसिटर के अंदर डाइलेक्ट्रिक जो होता है, जो मैंने पदार्थ बताया है, जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल उसके अंदर होता है, वो यूज़ किया जाता है, किस लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर दिया है इंक्रीज कैपेसिटेंस वैल्यू बढ़ाने के लिए, इंक्रीज the its size, उसका साइज बढ़ाने के लिए, या it's provide a physical strength to it, ठीक है, डिक्रीज the capacitance value, वो किस लिए बढ़ाया जाता है, वो इंक्रीज कर देता है उसकी कैपेसिटेंस वैल्यू को, ठीक है। तो A is the right answer हो जाएगा। कैपेसिटेंस वैल्यू मतलब जो स्टोर करने की, जो चार्ज स्टोर करने की क्षमता होती है उसको वो बढ़ाने का काम करता है। क्या कौन काम करता है, डाइलेक्ट्रिक जो मटेरियल होता है उसके अंदर, कैपेसिटर के अंदर, ठीक है। अच्छा 29 क्वेश्चन है, ये कह रहा है the common defect in a capacitor. Capacitor के अंदर कॉमन डिफेक्ट कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से देखने को मिलते हैं। कॉमन जो डिफेक्ट होता है, एक तो या तो वो लीकेज कर जाता है, ठीक है, या तो शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट या all of these three states. जो कॉमन उसके अंदर डिफेक्ट देखने को मिलता है वो कौन सा होता है, लीक सर्किट होता है या शॉर्ट सर्किट होता है या ओपन सर्किट होता है। लीक सर्किट का मतलब यह है कि जो वो चार्ज स्टोर कर रहा है उसको लीक कर जाता है, ठीक है। शॉर्ट सर्किट के अंदर ये है कि जो अंदर की दोनों प्लेटें हैं वो शॉर्ट कर जाती है। ओपन सर्किट के अंदर ये है कि चार्ज उसके अंदर स्टोर ही नहीं हो रहा, ठीक है। तीनों कंडीशन मैंने बता दी है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्या क्या है। लीक का मतलब मैंने बताया है कि वो जो करंट, जो चार्ज स्टोर कर रहा है अंदर डाइलेक्ट्रिक मटेरियल में, उसको क्या कर देता है, लीक कर देता है। मतलब कि वो बाद में जब यूज करने की बारी आती है तो उसके पास होता ही नहीं है, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब शॉर्ट सर्किट का मतलब ये है कि जो चार्ज हमारे जो हैं वो वहां तक, मतलब जो टर्मिनल है वो आपस में शॉर्ट हो रखे हैं, ठीक है। और ओपन सर्किट का मतलब यह है कि वो जो चार्ज है वहां तक पहुंच ही नहीं रहे, बीच में ही कहीं लूज हो जा रहा है, मतलब कहीं जो टर्मिनल हमारा कटा हुआ है, तो जिस वजह से जो चार्ज है वो हमारा जो है वो ट्रांजिस्टर, वो जो कैपेसिटर है उसके अंदर पूरी तरीके से स्टोर नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो इसका जो आंसर है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में दीजिए। आप कमेंट बॉक्स में आंसर नहीं देते, बस वीडियो देख लेते हो, तो इससे आपकी नॉलेज इनहेंस नहीं होगी। बस वीडियो देखना काफ़ी नहीं है आपके लिए, आप कमेंट कीजिए, उसका आंसर दीजिए, ठीक है। और आंसर देना है, नहीं आता तो बोल दीजिए नहीं आता सर मेरे को बताइए, ठीक है, तो वहाँ बताया जाएगा आपको और अगले बार बताया जाएगा। और मेरे को ऐसा पता नहीं चल पाता कि आपको आता है कि नहीं आता, ठीक है। तो ये एक तरीके से आपसे डेली पर्पस पे ये आपका एक टेस्ट हो जाया करेगा, ठीक है। एक दो क्वेश्चन मैं इस तरीके से दे दिया करूँगा, क्योंकि जो बेसिक क्वेश्चन है वो आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप उसके आंसर दो, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कह रहा है एक कैपेसिटर एक्ट एज ए, जो कैपेसिटर है वो एक्ट करता है, मतलब कि एक एक्ट करता है for a direct current. Direct current के लिए क्या एक्ट करता है, जो डीसी होता है उसको क्या कर देता है, उसको ओपन सर्किट, उसके लिए वो ओपन सर्किट का काम करता है, ठीक है।
मतलब डीसी को स्टोर कर देता है, डीसी को आगे नहीं जाने देता। मैंने आपको ये पढ़ाया था कि डीसी को वो क्या कर देगा, स्टोर कर लेगा जब वो किसी में कपलिंग का काम कर रहा होगा कैपेसिटर में, ठीक है। कपलिंग मतलब कि एक एम्पलीफायर सर्किट यहाँ पर होगा और बीच में यहाँ पर जो जोड़ा जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर होगा और यहाँ ये दोनों जोड़े जाएंगे, ठीक है। ये एम्पलीफायर की फर्स्ट स्टेज हो गई, ये एम्पलीफायर की फर्स्ट स्टेज हो गई, ये एम्पलीफायर की सेकंड स्टेज हो गई। पहले जो सिग्नल है यहाँ पर हमारे यहाँ सिग्नल जनरेटर लगा होगा एक, ठीक है, सिग्नल जनरेटर लगा होगा। अब सिग्नल हमारा यहाँ जाएगा तो यहाँ पर एम्पलीफिकेशन होगा, यहाँ पर थोड़ा बड़ा होगा, ठीक है। अब जो कपलिंग के थ्रू है, जो हमारा ये कैपेसिटर है यहाँ पर लगा होगा। अब इसमें क्या होता है, हम सप्लाई कौन सी देते हैं, डीसी सप्लाई देते हैं, ठीक है, इसको चलाने के लिए एम्पलीफायर को। अब जो एम्पलीफायर को चलाने के लिए डीसी सप्लाई देते हैं तो डीसी सप्लाई क्या करता है, इस जो हमारा जो सिग्नल आ रहा है आगे से उसको इनहेंस करता है, उसको और बड़ा करता है। तो बड़ा करने में कुछ इम्प्योरिटी डीसी की चली जाती है उसके अंदर, तो उसको निकालने के लिए यहाँ कपलिंग, यहाँ जो कपलिंग का काम करेगा ना, यहाँ पर जो जोड़ने का काम करेगा वो हम जो हमारा कैपेसिटर है उसको यूज में ले लिया करते हैं। अब वो क्या करेगा, जितनी भी यहाँ से डीसी की इम्प्योरिटी आई है, डीसी की अशुद्धता आई है, यहाँ पर डायरेक्ट करंट की अशुद्धता आई है, तो उसको क्या करेगा, सोख लेगा, उसको आगे नहीं जाने देगा, उसको सोख लेगा, ठीक है। और जैसे ही एसी सिग्नल बनेगा तो उसमें छोड़ देगा, ठीक है। तो क्या करेगा, जब एसी का साइकिल बन रही होगी तो उसमें छोड़ देगा ताकि एसी की साइकिल और इनहेंस हो सके और डीसी को सोख लेगा, ठीक है। तो डीसी को सोख लेगा यानी कि आगे नहीं जाने देगा। जब कोई भी चीज़ आगे तक ना जा पाए, या तो हम उसको कह देते हैं, क्या कहते हैं, जब कोई चीज़ आगे नहीं जा पा रही तो उसको ओपन सर्किट कह देंगे, यानी कि वो टर्मिनल पूरा तरीके से जुड़ा नहीं है, ओपन है। ओपन आपने स्विच देखा होगा, ये स्विच मैं बना देता हूँ, ठीक है, इसको कहते हैं ओपन सर्किट। जब हमारा करंट यहाँ से यहाँ ना जा पाए तो इसको ओपन कह देते हैं, ओपन स्विच। ये ओपन है और ये क्लोज स्विच है। जब स्विच जब हम ऑन कर देते हैं उसका मतलब क्लोज होता है। जब वो हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो जाता है उसको क्लोज सर्किट कह देते हैं, ठीक है। अब ये क्या है हमारा ओपन सर्किट। ओपन सर्किट किस लिए है कि डायरेक्ट करंट को आगे नहीं जाने दे रहा, तो डायरेक्ट करंट जब तक आगे नहीं जाएगा तो वो डायरेक्ट करंट के लिए ओपन सर्किट होगा, ठीक है। एसी करंट हमारा पास ऑन हो जाएगा और डीसी को क्या कर लेगा, ओपन, मतलब रोक लेगा, वहीं ओपन सर्किट हो जाएगा वो, ठीक है। और फिर वो सिग्नल यहाँ पर जाएगा, यहाँ पर और वो सिग्नल है वो हमारा निखर करके आएगा, मतलब कि और बढ़िया हो जाएगा, और वो यहाँ से फर्दर पास ऑन कर दिया जाएगा जो भी हमारा इक्विपमेंट होगा या जो भी हमारे स्पीकर वगैरह होंगे वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मैं स्पीकर बना देता हूँ छोटा सा, ठीक है, यहाँ हो गया, ये स्टेज 1 है, ये स्टेज 2 है, यहाँ कैपेसिटर लगेगा, ठीक है, यहाँ कैपेसिटर लगेगा। तो इस तरीके से ये मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कह रहा था कैपेसिटिव रिएक्टेंस, रिएक्टेंस की वैल्यू मैंने बताई थी अभी, ये मैंने आपको बताया था कि क्या होता है इसका formula. B is the right answer. F का मतलब, सी का मतलब मैंने बता दिया था कैपेसिटेंस होता है। कैपेसिटेंस को किस में नापते हैं, फैराडे में नापते हैं, फैराडे, ठीक है। और फ्रिक्वेंसी, ये हमारा फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। और पाई की वैल्यू 2 हम ले सकते हैं। वैसे तो हमारे जो सिलेबस में मतलब जो इस चैप्टर में दी जाती है वो 1.41 3.14 दी जाती है, या हम ले सकते हैं 22/7। जब 22/7 को डिवाइड 22 को डिवाइड करोगे 7 से तो हमारा ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी वैल्यू ले सकते हो आप, ठीक है, दोनों में से कोई भी वैल्यू आप ले सकते हो यहाँ पर, ठीक है। इसमें सब कुछ बता दिया। इसको हम बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस बोलते हैं, ठीक है। अब हमारा 32वां क्वेश्चन कह रहा था energy store in a capacitor is given by. जो एनर्जी स्टोर होती है कैपेसिटर के अंदर उसको किससे डिनोट करते हैं, उसको करते हैं हाफ CV square से। किससे करते हैं, हाफ CV square से हम जो कि है डिनोट करते हैं, ठीक है, कितनी उसमें एनर्जी स्टोर हुई है। अगर हम बात करें इंडक्टर की, इंडक्टर में कैसे पता चलेगा कितनी एनर्जी स्टोर हुई है, तो उसका फॉर्मूला होता है E is equal to half LV square. L का मतलब होता है इंडक्टर, ठीक है, इंडक्टर, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया। तो ठीक है, जितने भी आपके कैपेसिटर, इंडक्टर और रेजिस्टेंस से जो बनने वाले क्वेश्चन है वो सारे इस वीडियो में कवर हो जाएंगे, इसी वीडियो में कवर हो जाएंगे। आपको है ना पूरी ध्यान से इस वीडियो को देखना है और आपको आंसर देना है। जो जिसके मैंने क्वेश्चन पूछे हुए हैं, जो मैंने क्वेश्चन पूछे हुए हैं उसके आपको आंसर देखना है। ये वीडियो आपकी कवर हो जाएगी यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से, ठीक है। आपका जो इंडक्टर वाले जो जितने भी तरीके के क्वेश्चन बनते हैं और आपके कैपेसिटर वाले जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, उसमें फॉर्मूले कितने तरीके के बनते हैं और कैपेसिटर में फॉर्मूले कितने तरीके के बनते हैं और रेजिस्टेंस में कैसे, और ओम्स लॉ, किरचॉफ लॉ, ये सब आपका इसमें कवर हो जाएगा। बस आपको क्या करनी है, ये दोनों वीडियो जो आई हैं इसकी पहले वाला पार्ट और ये वाला पार्ट दोनों को ढंग से देख लेना है, ठीक है। ढंग से जब देख लोगे तो आपके एक भी क्वेश्चन जो इंडक्टर, कैपेसिटर और रेजिस्टेंस में से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला, ठीक है। अब क्या आ रहा है, what is the value of C2, ठीक है। C2 की हम इसमें वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, आपको मैं बता दूं, इंडक्टर और रेजिस्टेंस दोनों को ही इंडक्टर और रेजिस्टेंस दोनों को ही एक तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। अगर सीरीज में है दोनों ही, ठीक है, तो इनको जोड़ दिया जाता है। जैसे कि आई अगर मैं निकालूं और सीरीज में लगे हुए हैं, ठीक है, तीन इंडक्टर सीरीज में लगे हुए हैं, तो वो टोटल इंडक्टर कितना हो जाएगा, सीरीज में लग रहे हैं तो, ठीक है, टोटल इंडक्टर क्या हो जाएगा, T1 plus T2 plus T3, ठीक है, ये टोटल इंडक्टर। और रेजिस्टेंस अगर सीरीज में लग रहे हैं तो रेजिस्टेंस का मैं बता देता हूँ, टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, R1 R2 और R3, ये तीन रेजिस्टेंस हम इस तरीके से कैलकुलेट, ये सीरीज का बता रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। तो और अगर, हाँ ये हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, आई और आर में अगर मैं पैरेलल की बात करूँ, इसमें अगर पैरेलल की बात करूँ, अगर तीन हमारे पास इंडक्टर हैं, तीन ही इंडक्टर की बात करते हैं अगर हम, तो ठीक है, आई जो इंडक्टर होगा हमारा, इंडक्टर हमेशा एल से दिखाते हैं, ठीक है, यहाँ पर एल आएगा, इंडक्टर हमेशा एल से दिखाते हैं, यहाँ पर एल आएगा, एल, यहाँ पर भी एल आएगा, यहाँ पर भी एल आएगा और यहाँ पर भी एल आएगा, ठीक है। टी से नहीं दिखाते, एल से दिखाते हैं इंडक्टर को, तो यहाँ पर भी ये एल आएगा, ठीक है, मैंने गलत लिख दिया, यहाँ पर भी एल आएगा और यहाँ पर भी एल आएगा। जब एल टी टोटल करेंगे तो यहाँ पर आएगा 1/L1 plus 1/L2 plus और 1/L3। इस तरीके से इसको कैलकुलेट करेंगे और इसी तरीके से इसको रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करेंगे, रेजिस्टेंस को 1/RT, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ R1 plus R2। कईयों को फॉर्मूला पता होगा, कई बच्चों को नहीं पता होगा, जिनको नहीं पता है वो एक बार देख लीजिए किस तरीके से होता है, ठीक है। कंफ्यूजन क्या होती है, कैपेसिटर में कंफ्यूजन हो जाती है, इंडक्टर में कंफ्यूजन हो जाती है, किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे और कैलकुलेट नहीं कर पाते क्योंकि बहुत ईजी फॉर्मूला होता है मगर कंफ्यूजन ज़्यादा हो जाती है, तो इस वजह से बच्चे जो हैं वो कैलकुलेट नहीं कर पाते। अब इन दोनों को ये पैरेलल हो गया, ठीक है, ये पैरेलल हो गया और ये हो गया सीरीज में। अब दोनों ही बता दिए। अब इंडक्टर का क्या, कैपेसिटर का क्या होगा, कैपेसिटर की बात करें तो भाई इसका दोनों से उल्टा होता है। अगर इसकी सीरीज की बात करूं मैं, ठीक है, अगर ये सीरीज में लगा हुआ है, अगर सीरीज में लगा हुआ है तो 1/C1 करके कैलकुलेट इस तरीके से कैलकुलेट होगा। अगर 3 कैपेसिटर है तो C1 plus C2 1/C2 और प्लस 1/C3, इस तरीके से ये कैलकुलेट हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ कैपेसिटर की पैरेलल वैल्यू की, ठीक है, एक क्वेश्चन में जितने भी तरीके के क्वेश्चन बनते हैं वो मैं सारे आपको बताता हूँ। ठीक है, अगर मैं बात करूँ तो इसको हो जाएगा, इसको अगर ये पैरेलल में लगा हुआ है तो इसको डायरेक्ट ही प्लस कर दिया जाएगा, यानी कि इसको करेंगे C1 plus C2 plus C3। तो इस तरीके के ये क्वेश्चन बनते हैं इसमें। ठीक है, इस तरीके के इतने तरीके के क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं जो कि आप देख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पर राइट आंसर की बात करें हम तो राइट आंसर कौन सा होगा भाई बताइए। ठीक है, मैंने फॉर्मूले आपको यहाँ लिखा दिए, फॉर्मूले यहाँ लिखा दिए आपको, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सिर्फ आपको ये बताना है ABCD, बाकी तो मैं सब बता चुका हूँ यहाँ पर, सारे मैंने सब बता दिया। देखो आपको ये यहाँ पर ये भी बता दिया मैंने आपको, ये यहाँ पर ये फॉर्मूला इसका बता दिया, इंडक्टर का बता दिया, रेजिस्टेंस का बता दिया, सीरीज का, ठीक है, ये पैरेलल का बता दिया दोनों का मैंने, और ये कैपेसिटर का पैरेलल सीरीज का दोनों का बता दिया। बस आपको ये बताना ABCD कौन सा आंसर है इसका। ठीक है, वीडियो अगर ध्यान से देखोगे तो आपका सिलेबस से एक क्वेश्चन आपका बाहर नहीं आएगा और आप छोड़ कर नहीं आओगे एक भी क्वेश्चन, बस आपको ध्यान से देखनी है वीडियो। ठीक है, अब क्या कह रहा है कि जो हमारा रिलेशन है कैपेसिटेंस और उसकी वैल्यू वोल्टेज का, तो वो क्या होता है। अगर मैं बात करूं कि वोल्टेज कितना ड्रॉप होगा, तो C1 पे जो ड्रॉप होता है, C1 पे जो ड्रॉप होता है वो V2 का वोल्टेज होता है, V2 या तो V2 का होगा। जो यहाँ पर आप देख रहे हो ना, ये जो ड्रॉप होगा वोल्टेज वो इस कैपेसिटेंस की वजह से होगा, तो इसकी वैल्यू ये हो जाती है और C2 की वैल्यू क्या हो जाती है, V1 हो जाती है। ठीक है, इस तरीके से तो इसको आप लिख सकते हो C1 C2 V2 V1। तो आपका राइट आंसर कौन सा है इसमें देख लीजिए कौन सा है, ए राइट आंसर आपका। ठीक है, ठीक है, इजी क्वेश्चन है, बस आपको थोड़े एफर्ट्स लगाने हैं। अब कह रहा है the what is the total capacitance of 3 capacitor 30 microfarad है ईच कनेक्टेड इन पैरेलल। ठीक है, सभी के सभी किस में लगे हुए हैं, पैरेलल में लगे हुए हैं। कैपेसिटर अगर सभी पैरेलल में लगे हुए हैं, पैरेलल में लगे हुए हैं, तो मैंने क्या बताया था कैपेसिटर, अभी फॉर्मूला मैंने लिखाया है, क्या है कैपेसिटर का, टी कैसे निकालेंगे, 3 लगे हुए हैं, 30 माइक्रोफैराडे यहाँ पर लगा हुआ है, इसको माइक्रो कहते हैं। ठीक है, फैराडे प्लस 30 माइक्रोफैराडे प्लस 30 माइक्रोफैराडे कितना हो गया, 90 हो गया ना, तो 90 आपका राइट आंसर हो जाएगा। या तो आप ऐसे देख सकते हो, क्या कह रहा है, पैरेलल में लगे होने चाहिए, कितने लगे होने चाहिए, 30 लगे होने चाहिए, तो 30 और कितने लगे होने चाहिए, 3 लगे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो 30 तिया 90 और ये 90 आपका राइट आंसर। आपको लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन में ही आप आंसर कर दोगे और सबसे पहले आप ही का ही आंसर होगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The insulation resistance of a gang capacitor is about. Gang capacitor का इसमें रेजिस्टेंस पूछा है कितना होता है, कितना होता है बताइए, कितना होता है, 100 मेगा ओम्स, ठीक है, तक हो सकता है, ठीक है। कह रहा था impedance of a series resonance circuit, ठीक है, सीरीज रेजोनेंस सर्किट का इंपिडेंस आप बताइए क्या होता है। अगर सीरीज रेजोनेंस सर्किट की बात आए तो उसमें हम किस तरीके से निकालेंगे वो देखते हैं, आइए, ठीक है। ये सीरीज रेजोनेंट, सीरीज आपको याद रखना है, यहाँ पर ये सीरीज वर्ड है ना, ये आपको याद रखना है। पैरेलल होते ही यहाँ पर जो डिजिट है वो चेंज हो जाएंगी, ये फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, ठीक है, सॉरी। अब आर की बात करें तो ये तो रेजिस्टेंस हो गया हमारा, एक सेकेंड, are की बात करें तो ये हमारा रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, इसको मैं वाइट से लिखता हूँ। ये आर की बात करें तो ये हमारा रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है। एक्सएल मैं बता चुका हूँ आपको, एक्सएल होता है आपका, ठीक है, 2 पाई FL। अगर मैं XC की बात करूँ, XC की बात करूँ तो इसका फॉर्मूला होता है XC equal to 1/2 pi FC, ठीक है। इन दोनों, अब जब हम इन दोनों में से ये दोनों घटा देंगे, ये दोनों घटाने के बाद इनका स्क्वायर करेंगे, ये स्क्वायर करने के बाद फिर यहाँ पर हम जो रेजिस्टेंस जो दिया होगा उसका स्क्वायर करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, फिर उसका रूट कर देंगे, तो जिससे हमारी क्या आ जाएगी, इंपिडेंस आ जाएगा सीरीज रेजोनेंस सर्किट का, ठीक है। तो इस तरीके से हम तो इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ये आपका। अब क्या रहा है SL जो सीरीज होता है, अब इसमें देखो इसमें किस तरीके कितने तरीके के क्वेश्चन बनते हैं वो मैं बात बता देता हूँ आपको। RL circuit में क्या होता है, जो वोल्टेज है, हिंदी भाषा में बताऊंगा, ठीक है, <laughs> वोल्टेज क्या करता है, लीड करता है, ठीक है। ये क्या हो गया, वोल्टेज क्या करता है, लीड करता है, वोल्टेज लीड करता है। कितने डिग्री से करता है वोल्टेज लीड, 90 डिग्री से करता है, ठीक है, 90 डिग्री से। प्रीवियस ईयर में 2016 में पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। वोल्टेज लीड करता है 90 डिग्री से, किससे करता है, करंट से, करंट से, ठीक है, करंट से लीड करता है 90 डिग्री पे, यानी कि जो वोल्टेज है वो रेजिस्टेंस और ये इंडक्टर है लिखा हुआ है, RL का मतलब रेजिस्टेंस और इंडक्टर है, और किस में लगे हुए हैं, सीरीज में लगे हुए हैं। वोल्टेज लीड करता है 90 डिग्री से, करंट लैग करता है, लैग मतलब पीछे रहता है, पीछे रहता है, ठीक है, यहाँ पर लैग करता है 90 डिग्री से। अगर दो तरीके से ऑप्शन आ सकते हैं आपको, या तो वोल्टेज लीड करता है 90 डिग्री से, या करंट लैग करता है 90 डिग्री से, या करंट पीछे रहता है 90 डिग्री से, या वोल्टेज आगे रहता है 90 डिग्री से। दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है। तो किसी भी तरीके से ऑप्शन ये दे सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं RC circuit की। दोनों तरीके के मैंने बता दिए, इसमें दो तरीके के बनते हैं। एक तो ये करंट आगे दे देगा, कहेगा करंट पीछे रहता है 90 डिग्री से, या वोल्टेज दे देगा फिर कहेगा वोल्टेज आगे रहता है 90 डिग्री से। बात तो एक ही है भाई इन दोनों का, ठीक है। अगर RC की बात करें, ठीक है, और जो LMRC में पूछा था वो इस तरीके से पूछा था कि करंट जो है वो पीछे रहता है 90 डिग्री से वोल्टेज से, ठीक है। तो वहाँ कई सारे ऑप्शन दे रखे थे, एक ऑप्शन ये दे रखा था, तो यही राइट आंसर था वहाँ पर, ठीक है। अगर RC की बात करें तो RC में क्या होता है, अब इसमें करंट जो है वो आगे रहता है, करंट आगे रहता है, यानी कि करंट लीड करता है। लीड का मतलब लीडर है भाई, ये आगे रहेगा, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। और जो वोल्टेज है वो लैग करता है, वोल्टेज लैग करता है, ठीक है, 90 डिग्री से।
ठीक है, आरसी में क्या करेगा, करंट लीड करेगा, मतलब करंट आगे रहेगा, और एलसी में आरएल में क्या करेगा, वोल्टेज आगे रहेगा, ठीक है, और 90 डिग्री का रहेगा। ये क्वेश्चन आपको कितने बन गए इसमें, देखो 1 2 3 और 4, 4 तरीके के क्वेश्चन मैंने आपको इसी क्वेश्चन में बता दिया, ठीक है। अब कह रहा है इन्हें सीरीज आरसी सर्किट, वही आ गया, करंट यहाँ पर लीड करेगा, ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो गया। अब क्या कह रहा है, in a series RLC circuit the net reactance at a frequency above the, देखो आरएलसी अगर सीरीज में लगा हुआ है, दो बातें इसमें, दो तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, दो तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ। आरएलसी अगर सीरीज में लगा हुआ है तो जो उसके अंदर रेजोनेंस जो फ्रिक्वेंसी बनेगी वो इंडक्टिव होगी, इंडक्टिव, ठीक है। अगर ये पैरेलल में लगा होता, यहाँ पर अगर पैरेलल लिखा होता, ठीक है, पैरेलल लिखा होता, तो ये जो आरएलसी सर्किट में जो फ्रिक्वेंसी, जो रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी होती वो होती कैपेसिटिव, ठीक है। अब दो तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, या तो आरएलसी सीरीज में लगा होगा तब उसमें बतानी रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी क्या होगी, जब सीरीज में लगा होता तो इंडक्टिव होती है, और जब वो कैपेसिटिव, जब वो पैरेलल में लगा होता है तब उसकी जो रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी है वो कैपेसिटिव होती है, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Resonance circuit are used in, ठीक है, रेजोनेंस सर्किट का यूज किया जाता है किसमें। अब देखो रेजोनेंस का मतलब क्या हो गया, रेजोनेंस के अंदर आरएलसी होता है, रेजोनेंस क्या होता है, आरएलसी। जब हम तीनों का यूज करते हैं तब उसको रेजोनेंस सर्किट कह देते हैं, ठीक है। अब जो रेजिस्टेंस है और जो कैपेसिटर है, ठीक है, कैपेसिटर है और जो इंडक्टर है, उन तीनों का यूज आइए देखते हैं किसमें होता है। एम्पलीफायर में होता है, ठीक है, एम्पलीफायर में तीनों का यूज होगा, ऑक्सीलेटर में तीनों का होगा, ठीक है। ये फ्रिक्वेंसी जनरेट करता है, रेजोनेंस हमेशा फ्रिक्वेंसी जनरेशन के काम में यूज किया जाता है, क्योंकि इसमें कैपेसिटर होता है जो डीसी को अलग करता है, और जो इंडक्टर यूज होता है वो एसी को अलग करता है, ठीक है, एसी को अलग करता है, ठीक है। अब रेक्टिफायर में तो हमारा इंडक्टर यूज होता है, कैपेसिटर यूज होता है, ठीक है। इंडक्टर जो रेक्टिफायर होता है, रेक्टिफायर अगर इसमें विदाउट फिल्टर की बात करें तो विदाउट फिल्टर की अगर हम इसमें बात कर रहे हैं तो ना ही कैपेसिटर ना ही इंडक्टर की बात हो रही है, ठीक है। अगर रेक्टिफायर, सिर्फ रेक्टिफायर की बात हो रही है तो ना ही कैपेसिटर ना ही इंडक्टर। अगर रेक्टिफायर विद फिल्टर होता तो इसमें हमारा कैपेसिटर भी आया था और हमारा इंडक्टर भी आया था, तो वो जो रेक्टिफायर है उसमें हमारा इंडक्टर और कैपेसिटर यूज में नहीं होता, ठीक है। और अगर इसका साथ फिल्टर लग जाता तो उसमें दोनों में होता है। अगर हम बात करते हैं सी की, तो इसमें एम्पलीफायर में यूज होता है और कैपेसिटर दोनों में यूज होता है, ऑक्सीलेटर दोनों में यूज होता है, तो ये आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पर फिल्टर सर्किट होता तो फिल्टर सर्किट में हम ये रेजोनेंस सर्किट का यूज करते हैं, ठीक है। कह रहा है in a parallel resonance circuit the inductive current and capacitive current remain out of phase होता है, ठीक है। जो हमारा जो हमारा इंडक्टिव करंट होता है और जो कैपेसिटिव करंट होता है वो रिमेन नियर रहता है। अब इसमें क्या क्या है, जो पैरेलल सर्किट होता है हमारा पैरेलल रेजोनेंस सर्किट, जिसमें RLC यानी कि रेजिस्टेंस, इंडक्टर और कैपेसिटर होता है, इंडक्टिव करंट जो हमारा इंडक्टिव जो इंडक्टर से बना हुआ करंट है, जो इंडक्टर के अंदर करंट है और जो कैपेसिटिव के अंदर करंट है, वो दोनों ही आउट ऑफ फेज होते हैं, वो फेज में नहीं होते, वो आउट ऑफ फेज होते हैं, ठीक है। कह रहा है in a parallel RLC circuit, parallel RLC circuit में the net reactance at a frequency above the resonance frequency. कह रहा है जो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी है वो RLC parallel की बात करी गई है, तो RLC parallel में मैंने आपको बताया था जो हमारा रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी है वो किस तरीके की बनेगी, वो कैपेसिटिव बनेगी, और सीरीज में कैसी बनेगी, इंडक्टिव बनेगी। तो हमारा सी राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है in the frequency diagram in so given figure is an, ठीक है, यहाँ पर जो ये दिया गया है, यहाँ पर देखो आप, ये कैपेसिटर है, ठीक है, ये इंडक्टर है, दोनों ही पैरेलल में लगे हुए हैं। दोनों अगर जब पैरेलल में लगे होते हैं तो पैरेलल रेजोनेंस सर्किट ये हो जाता है। अगर ये दोनों ही सीरीज में लगे रहते हैं, यहाँ पर अगर इंडक्टर लगा रहता है यहाँ पर और यहाँ पर रेजिस्टेंस वगैरह, रेजिस्टेंस यहाँ पर लगा रहता, तो उस कंडीशन में ये सीरीज रेजोनेंट सर्किट हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर बी इसका राइट आंसर है। कह रहा what expression is used to determine the resonance circuit, resonance circuit parallel resonance circuit, ठीक है। अब इसका जो फॉर्मूला होता है फ्रीक्वेंसी निकालने का वो इस तरीके से लिखा जाता है, और जो ये पैरेलल का है यहाँ पर लिखा हुआ, हाँ ये पैरेलल लिखा हुआ है ना, और यहाँ पर अगर सीरीज की बात करूँ मैं, सीरीज की बात करूँ तो यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी निकालने का फॉर्मूला होता है वो होता है 2 पाई रूट LC, ठीक है, 2 पाई रूट LC जो फॉर्मूला होता है यहाँ पर, ठीक है, वो होता है। ये रहा, ये इस सीरीज का है, ये सीरीज का है, ये पैरेलल का है। पैरेलल और सीरीज में यही अंतर होता है। जब इसका हम जो फ्रीक्वेंसी रेजोनेंस निकाले, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकालने की बात करते हैं तो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकालने में बस इसी इतना ही अंतर होता है और कुछ अंतर नहीं होता इसमें, ठीक है। और वीडियो यही होती है ख़त्म। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आप नए आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं इसी तरीके की जो जितनी भी टेक्निकल जो पेपर होते हैं उनकी मैं वीडियो लाता रहता हूँ, उनके previous year question paper solve कराता रहता हूँ, और जितने भी उनके जो डाउट्स हैं वो मैं क्लियर कराता रहता हूँ यहाँ पर। और जो भी नई नई वैकेंसी निकलती हैं उनकी मैं जो नोटिफिकेशन है और उनका जो सिलेबस है वो सारा कंप्लीट कराता हूँ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कंप्लीट कराता हूँ, और जितनी भी उनकी क्वेरी वगैरह निकलती रहती है वो सारी यहाँ पर क्लियर होती है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, बाय बाय।